हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका OM Tricks YouTube channel में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Class-10th में जो हमारा पूछा जाता है एक निबंध टाइप का, एक संबंध टाइप का, एक खंडकाव्य जिसको हम कहते हैं, तो वो खंडकाव्य हम कैसे लिखते हैं, वो खंडकाव्य हमें कितना लिखना होता है, ये सभी सवाल मेरे से आपने पूछे थे। तो इन्हीं सभी सवालों के जवाब मैं आपको दूंगा और एक बढ़िया सा खंडकाव्य जो आपके ज़िलों में पूछा जाता है, ज़िलों के नाम मैं आपको गिना देता हूँ, इन्हीं ज़िलों वाले इस खंडकाव्य को करेंगे। मगर वीडियो को शुरू करने से पहले अपने नए मेहमानों से मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, जितने भी नए मेहमान हमारे इस वीडियो पे आए हैं वो नीचे दिए गए लाल वाले बटन से Subscribe करें हमारे चैनल को और बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं। तो दोस्तों, ये जो खंडकाव्य है कुछ ही ज़िलों वाले कर सकते हैं। पहला ज़िला मेरठ, दूसरा ज़िला बागपत, तीसरा ज़िला आजमगढ़, चौथा ज़िला बस्ती, पांचवा रायबरेली, बांदा, हरदोई, बहराइच, हमीरपुर, गाज़ियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, मऊ, सिद्धार्थनगर जनपदों के लिए जनपदों के विद्यार्थी इनके लिए कर सकते हैं। इनका जो खंड काव्य है संबंधित विषय में अध्यापक से जानकारी कर सकते हैं, मगर यहाँ पे खुद ही लिखा हुआ तो अध्यापक से जानने की ज़रूरत नहीं है। आपको मैं बता दूं, ये जो ज़िले मैंने आपको गिनाए हैं बस इन्हीं ज़िलों के बच्चे इसको कर सकते हैं, अन्यथा कोई और ज़िले के अगर आप हो तो आपको मैं नेक्स्ट वाले वीडियो में वो भी ज़िला कवर करा देने वाला हूं। तो नेक्स्ट वाले वीडियो का आप वेट कीजिएगा। फिलहाल जितने भी इस ज़िले के इस वीडियो को देख रहे हैं पूरा एंड तक की वीडियो देखते रहें। दोस्तों, श्रवण कुमार खंड काव्य की कथा वस्तु पर संक्षिप्त में प्रकाश हमें बताना है, मगर एक खुशखबरी भी आपको दे देना चाहूँगा। एनसीईआरटी पैटर्न लागू होने के कारण ये आपको मैं जितना बड़ा बता रहा हूँ पाँच पन्नों का है ये। जी हाँ दोस्तों, ये पांच पन्नों का खंड काव्य है, मगर आपके लिए खुशखबरी है कि आपकी जो खुशखबरी है वो बहुत अच्छी है आप सभी के लिए। एनसीईआरटी पैटर्न लागू होने से इसको केवल आपको अस्सी शब्द में लिखना होगा। अस्सी शब्द से ज़्यादा लिखने की कोशिश मत कीजिएगा, क्या करोगे टाइम वेस्ट करके, मत लिखिएगा तो मत लिखिएगा, ठीक है दोस्तों। तो मैं आपको बता देता हूँ कैसे कैसे क्या क्या करना है दोस्तों। आपसे यहाँ पे कई प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मगर आपको केवल अस्सी शब्द का आंसर इसका लिखना है। मगर पिछले साल आपको पूरा का पूरा ये जो पांच पन्ने हैं ना, ये पूरा का पूरा दो हज़ार अठारह वाले बच्चे करके आते थे, तब जाकर उनको नंबर मिलते थे। मगर आपको ये पूरा नहीं लिखना पड़ेगा, डरने वाली बात नहीं है। केवल अस्सी शब्द आपको लिखना है, ज़्यादा नहीं लिखना है। अब मैं आपको बता दूं क्वेश्चन किस प्रकार से पूछे जाएंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पे आपको क्वेश्चन दे रखा है, श्रवण कुमार खंड काव्य की कथा वस्तु का संक्षेप में प्रकाश डालिए, या फिर श्रवण कुमार खंड काव्य के प्रमुख सामाजिक प्रसंगों का वर्णन कीजिए, या फिर श्रवण कुमार खंड काव्य के अयोध्या सर्ग की कथा में अपने शब्दों में लिखिए, या फिर श्रवण कुमार खंड काव्य के आधार पर प्रथम सर्ग की कथा वस्तु लिखिए। और बाकी कई प्रकार के क्वेश्चन, ये देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारा, श्रवण कुमार के आखेट सर्ग की कथा संक्षिप्त में अपने शब्दों में लिखिए, या फिर खंड श्रवण कुमार खंड काव्य के श्रवण शीर्षक के चतुर्थ सर्ग का सारांश अपने शब्दों में लिखिए। श्रवण कुमार खंड काव्य के मार्मिक अंश की कथा तथा संक्षेप में लिखिए। तो आप इधर देख रहे हो कि कितनी ज़्यादा बार पूछा गया है, तो आपके ज़िले में भी अलग क्वेश्चन आएगा आएगा। तो क्वेश्चन को आपको कैसे करना है आपको मैं बता देता हूँ। देखो दोस्तों, जैसे कि मान लो आपसे ये वाला क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो आपको इस क्वेश्चन का जवाब जो जो नीचे दिया गया है प्रथम सर्ग अयोध्या वाला, ये आपको यहाँ से शुरू कर देना प्रथम सर्ग से लेकर के, और 80 शब्द जहाँ तक कंप्लीट हो जाए। मान लो यहाँ पे आपके 80 शब्द कंप्लीट हुए जा रहे हैं, बस आपको इतना सा लिखना है, ज़्यादा लिखना नहीं, केवल 80 शब्द का लिखना है। और आपको मैं बता दूँ, आपको ये याद नहीं करना है, ठीक है, सीधी सी बात, आपको ये लर्न नहीं करना है, आपको बस इसे रीड कर लेना है, ठीक है, रीड कर लेना है और अच्छे से समझ लेना है कि कहानी किस बात में हमें लिखनी है, मतलब श्रवण कुमार की कहानी में क्या बताया गया है, ठीक है। तो बस वही कहानी आपको अपनी कॉपी में लिख देनी है, नंबर अच्छे मिल जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपको केवल अपनी अच्छे से कहानी वाली रट लेनी है, मतलब कहानी समझ करके रट लेनी है, ताकि आपको याद करने की ज़रूरत ना पड़े। और इतना तो दिमाग आपके पास होगा कि आप एक बार इसको पढ़ लोगे, तीन चार बार अगर आप इसको पढ़ लोगे तो आप अच्छे से इसकी कहानी बना बना करके अपने पास से लिख सकते हो। तो बस यही कार्य आपको करना है। क्वेश्चन ये सभी दे दिए हैं, क्वेश्चन आपको सारे देख लेने हैं, ठीक है। जितने पांच पन्नों ये मैंने दिए हैं, इनका pdf जाकर के आप download कर लो, डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर दिया गया है। और ये पांचों पन्ने देख लेना, इन पांचों पन्ने में से कोई भी क्वेश्चन आपका श्रवण कुमार को लेकर के पूछा जा सकता है। तो ये पांचों पन्ने का pdf आपको मैंने दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, सबसे ऊपर वाली अपनी वेबसाइट पे जाइए, इसका pdf download कर लीजिए और क्वेश्चन सभी पढ़ लीजिएगा। और इन्हीं जिलों वाले इस खंड काव्य को करेंगे जिन जिलों के नाम मैंने वीडियो की शुरुआत में बताए थे। तो वीडियो को अगर आपने अभी तक शेयर नहीं किया है तो वीडियो को तुरंत शेयर करें। pdf अगर download नहीं किया है तो लिंक सबसे ऊपर दिया गया है डिस्क्रिप्शन में। Subscribe करने का है तो बात, Subscribe अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल वाले बटन से चैनल को Subscribe करें, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन ज़रूर दबाएं। मिलता हूं किसी नेक्स्ट बेस्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय दोस्तों।